गुड मॉर्निंग एवरीवन बच्चों, हम गोस्वामी तुलसीदास द्वारा रचे लक्ष्मण मूर्छा और राम का विलाप, इस पर चर्चा कर चुके हैं। उसमें तीन काव्यांश की व्याख्या हम कर चुके हैं तो चर्चा करते हैं अगले काव्यांश की। पंक्तियाँ ध्यान से सुनेंगे। अब अपलोक शोक सुत तोरा, सही निठुर कठोर उर्मोरा, निज जननी के एक कुमारा, तात तात तुम पा आधारा। सौंपसी मोहि तुमहि गही पानी, सब विधि सुखद परम हित जानी। उत्तर कहा देहु तही जाई, उठ किन मोहि सिखाऊ भाई। बहुविधि सोचत सोच विमोचन, स्त्रवत सलिल राजीव दल लोचन। उमा एक अखंड रघुराई, नरगति भगत कृपाल दिखाई। यहाँ कवि तुलसीदास जी ने भगवान राम के मन की पीड़ा का सजीव चित्रण किया है और भगवान राम अपने मूर्छित भाई लक्ष्मण को संबोधित करते हुए कहते हैं कि हे तात, हे भाई, अब तो मेरे इस कठोर और निष्ठुर हृदय को अपयश और तुम्हारा शोक दोनों ही सहन करने पड़ेंगे। भाव यह है कि तुम्हारी मूर्छा से, तुम्हारी मृत्यु से मेरे हृदय को जो पीड़ा होगी उसे तो मैं जैसे तैसे सहन कर भी लूँगा, लेकिन मैं तुम्हारी माता सुमित्रा को जाकर क्या मुँह दिखाऊँगा, उन्हें क्या जवाब दूँगा, क्योंकि तुम अपनी माता के एक ही पुत्र हो और तुम उसके प्राणों के आधार भी हो। कहने का भाव है कि भगवान राम को यह चिंता सताए जा रही है कि लक्ष्मण की माता सुमित्रा लक्ष्मण के बिना कैसे जी सकेगी। हे भाई, तुम्हारी माता सुमित्रा ने तुम्हारा हाथ पकड़कर यह सोचकर मुझे सौंपा था कि मेरे साथ रहते हुए तुम्हारा सब प्रकार से कल्याण होगा और मैं तुम्हें प्रतिपल सुख प्रदान करूँगा, अर्थात तुम पर कोई कष्ट नहीं आने दूँगा। भगवान राम दुखी होकर कहते हैं कि भाई, मैं उन्हें जाकर क्या जवाब दूँगा, तुम उठकर मुझे यह क्यों नहीं समझाते। कवि तुलसीदास जी कहते हैं कि शोक से व्यथित होकर चिंताओं को दूर करने वाले श्री राम अपने मन में अनेक प्रकार के विचार करने लगे। उनके नील कमल के समान सुंदर नेत्रों से आँसू बहने लगे और भगवान शंकर जब पार्वती को समझाते हुए कहते हैं कि हे उमा, तुम उस भगवान राम ने अपने भक्तों को कृपा करके मानव गति को दिखाना और निर्गुण निराकार भगवान राम के साधारण मानव के समान विलाप करके अपना रूप उन्होंने दिखाया है। तो तुलसीदास जी हमें यही संदेश देना चाहते हैं कि भगवान राम ने यह नर लीला दिखाई थी एक साधारण मनुष्य की तरह कि भाई के प्रति जो दुख उन्होंने अनुभव किया, महसूस किया, जो पीड़ा उनकी दिखाई दे रही है, सच में एक भाई भाई की व्यथा में इतना ही दुखी होता है।
नेक्स्ट पंक्तियाँ। प्रभु प्रलाप सुनि कान विकल, भय वानर निकर, आए गए हनुमान जिमी, करुणा मह वीर रस। अब यहाँ देखिए, आपने ध्यान दिया हो कि पंक्तियों को अगर हम इस तरीके से पढ़ते हैं तो लय नहीं बन पाती। देखिए, आपने कभी रामायण पाठियों को देखा हो कि सोरठा हमेशा कैसे पढ़ा जाता है? पहली पंक्ति का सेकंड पार्ट पहले, फ़र्स्ट बाद में। सेकंड पंक्ति का इसी तरह से सेकंड पार्ट पहले, फ़र्स्ट बाद में। देखिए, विकल भय वानर निकर, प्रभु प्रलाप सुनिकान, जिमी करुणा में वीर रस, आए गए हनुमान। यहाँ कवि तुलसीदास जी कहते हैं कि लक्ष्मण मूर्छा के कारण व्यथित भगवान राम के प्रलाप को सुनकर संपूर्ण मानव सेना व्याकुल हो गई। इस बीच हनुमान जी वहाँ पर ऐसे पहुँच गए जैसे करुण रस में वीर रस प्रकट हो जाता है। भाव यह है कि राम के विलाप के कारण व्याकुल और निराशा वानर सेना हनुमान को देखकर उत्साह में भर आई। तो देखिए, करुण रस में वीर रस का भाव कैसे दिखाई देता है कि जब भगवान विलाप करते हैं तो करुण रस है और जब हनुमान जी संजीवनी बूटी लेकर आते हैं, सब में जोश पैदा हो जाता है तो वीर रस की अनुभूति है। नेक्स्ट काव्यांश, हर्षि राम भेटे हनुमाना, अति कृतज्ञ प्रभु परम सुजाना। तुरंत वैद तब किन्हीं उपाय, उठी बैठे लक्ष्मण हर्षाई। हृदय लाए प्रभु भेट भ्राता, हर्षे सकल भालु कपि भ्राता। कपि पुनि वैद तहाँ पहुँचावा, जही विधि तबही तही लई आवा। यह वृतांत दसानन सुनेऊ, अति विषाद पुनि पुनि सिर्फ धुनेऊ। व्याकुल कुंभकर्ण पई आवा, विविध जतन करी ताही जगावा। यहाँ कवि तुलसीदास जी कहते हैं कि भगवान राम बड़े बुद्धिमान और दूसरे द्वारा किए गए उपकार को मानने वाले थे। अतः उन्होंने संजीवनी बूटी लेकर आने वाले हनुमान से प्रसन्नतापूर्वक भेंट की। भेंट की का मतलब उनसे गले मिले। वैद्य ने तत्काल उस औषधि का, का प्रयोग किया, औषधि का, उस संजीवनी बूटी का, और लक्ष्मण जी प्रसन्नतापूर्वक होकर उठ बैठे। तब भगवान राम श्री लक्ष्मण को सचेत देखकर बहुत खुश हुए। वे लक्ष्मण को गले लगाकर मिले। यह देखकर सभी भालू और वानर अत्यंत प्रसन्न हुए। इसके पश्चात हनुमान जी ने वैद्य को वहीं पहुंचा दिया जहां और जिस विधि से उन्हें लेकर आए थे। भाव यही है कि लक्ष्मण के होश में आने के बाद भगवान राम की संपूर्ण सेना प्रसन्न हो उठी। कवि फिर कहते हैं कि जब रावण ने इस वृत्तांत को सुना कि भाई लक्ष्मण जो है जीवित हो गए हैं, तो वह अत्यंत दुखी हुआ और बार बार अपने सिर धुनने लगा, अपना सिर दुखी हुआ। दुखी होकर सहायता मांगने के लिए अपने भाई कुंभकर्ण के पास गया और अनेक प्रयास करके उसने कुंभकर्ण को नींद से जगाया अपना दुख सुनाने के लिए, क्योंकि वह लक्ष्मण की मूर्छित अवस्था से जीवित होने पर उसे बड़ी चिंता हुई और अपने भाई के पास सहायता के लिए गया। नेक्स्ट काव्यांश। जागा निश्चर देखई कैसा, मानव काल देह धरी वैसा। कुंभकर्ण बुझा कौ भाई, काहे तब मुख रहे सुखाई। कथा कही सब ते अभिमानी, जेहि प्रकार सीता हरियानी। तात कपिन सब निश्चर मारे, महा महा जोधा संघारे। दुर्मुख सुर रिपु मनुज आहारी, बट अतिकाय अकंपन भारी। अपर महोदर आदिक बीरा, परे समर मही सब रणधीरा। तुलसीदास जी कहते हैं कि रावण द्वारा अनेक प्रयास करने पर आखिर उनका भाई कुंभकर्ण नींद से जाग गया। उस समय वह राक्षस जैसा दिखाई दे रहा था, मानो यमराज ने शरीर धारण कर लिया हो। रावण को अपने पास देखकर कुंभकर्ण ने पूछा, हे भाई, तुम्हारे चेहरे पर यह व्याकुलता कैसी है? तुम क्यों दुखी दिखाई दे रहे हो? तब उस अभिमानी रावण ने सारी कथा उस कुंभकर्ण को सुनाई। जिस प्रकार वह सीता का हरण करके लाया था। रावण ने अपने भाई से कहा कि हे भ्राता, उस हनुमान ने हमारे सारे राक्षसों को मार गिराया, बड़े बड़े योद्धाओं का संहार कर दिया। अपने भाई कुंभकर्ण को उसने यह भी बताया कि दुर्मुख, सुरिपु, मनुज, आहारी, अतिकाय, अकंपन, भारी आदि सारे योद्धा रण कुशल वीर युद्ध में वीर गति को प्राप्त हो गए हैं, लेकिन उनमें से अनेक योद्धा वीर गति को प्राप्त हो गए और कुछ जो है युद्ध में झूमने लगे। नेक्स्ट दोहा। सुनी दस कंदर वचन तब, कुंभ कान विलखान, जगदम्बा हरि अति अब, सट चाहत कल्याण। रावण से सारी बात सुनकर कुंभकर्ण ने क्या कहा कि और व्याकुल भी हुआ, क्योंकि रावण ने जो कार्य किया था वो अनुचित था। इसलिए कुंभकर्ण रावण को फटकारता हुआ कहता है कि तूने जगत जननी सीता का हरण किया है, तो अब कल्याण की कामना करते हो। तुमने सीता जी का हरण करके बड़ा अनुचित काम किया है, तो हे रावण, अब तुम्हारा कल्याण कैसे हो सकता है। कहने का भाव है कि कुंभकर्ण ने सीता हरण के निंदनीय कार्य को जो है सुनकर रावण को फटकारा। बच्चों, आज का होमवर्क है कि लक्ष्मण मूर्छा राम का विलाप। इसके सभी काव्यांश हो चुके हैं। सप्रसंग व्याख्या का अभ्यास करेंगे। क्वेश्चन आंसर अगले वीडियो में। Thank you.